Hey guys, welcome back to my kitchen. कैसे हो आप सब? मेरे किचन में आपका स्वागत है। तो आज मैंने बनाए हैं Singapore noodles. तो आप में से बहुत लोगों ने Singapore noodles खाए होंगे। तो मैंने जब Singapore noodles खाए थे ना, तो मुझे इतने पसंद आए थे, तो मैंने सोचा क्यों ना इसे घर पर बनाऊँ। और जब मैंने इसे घर पर बनाया तो एग्जैक्टली वही टेस्ट था जो मैंने उस रेस्टोरेंट में खाया था। तो चलिए बनाते हैं Singapore noodles. सबसे पहले मैंने ले लिया है एक पैन और पैन में मैंने ऐड किया है टू ग्लास ऑफ वाटर और उसी के साथ मैंने ऐड किया है ये 1 packet noodles. नूडल्स को हमें अच्छी तरीके से बॉईल कर लेना है। तो हमने इसमें ऐड किया है 1 टेबलस्पून salt और हमें इसे अच्छे तरीके से बॉईल कर लेना है। और इंग्रेडिएंट्स में मैंने 3 eggs लिए हैं, zukini है और मशरूम, capsicum, spring onions और थोड़ा सा कैबेज। इसे सब वेजिटेबल्स को मैंने अच्छी तरह से कट कर लिया है और साथ ही साथ हमारे noodles भी हो चुके हैं अच्छी तरह से बॉईल। तो ये लिया है मैंने कढ़ाई को, उसमें मैंने ऐड किया है oil, 2 tablespoon oil और ये है जिंजर और गार्लिक को मैंने दरदरा पीस कर ले लिया है, ये मैंने ऐड किया है oil में। इसे हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे और जैसे ही जिंजर एंड गार्लिक अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगा उसमें हम ये हार्ड वेजिटेबल्स को ऐड करेंगे, जिसे थोड़ा सा टाइम हम पकाएंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें अच्छे से सौते कर लिया है वेजिटेबल्स को। और ये है Maggi cube. Maggi cube optional है, अगर आपको डालना है तो डाल सकते हो, अदरवाइज़ कंपलसरी नहीं है, बट इससे जो है ना टेस्ट और भी इंक्रीज़ हो जाएगा, तो इसीलिए मैंने ऐड किया है 1 Maggie cube. अब मैंने इसमें ऐड कर लिया 3 eggs जो मैंने स्क्वीज़ कर कर रखे हुए थे वो इसमें ऐड कर लिए हैं। अब इस एग को अच्छे से पकने तक हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये देखिए eggs अच्छे तरीके से पक चुके हैं और ये अलग-अलग हो चुके हैं। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा टेक्सचर जो है इसमें आ चुका है। तो हम जैसे ही ये पक जाएंगे एग, उसमें हम बाकी के वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। तो हमने ऐड कर लिया इसमें कैबेज। कैबेज को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, इसीलिए हमने लास्ट में इसे ऐड करना है। तो हम इसे थोड़ा सा सौते कर लेंगे, उसके साथ ही हम ये noodles को इसमें ऐड कर लेंगे और ऐड करने के बाद में हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए हमने इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। और जैसे ही मिक्स हो जाएगा हम इसमें सारे सॉसेस ऐड कर देंगे। सबसे पहले मैंने इसमें ऐड किया है 2 टेबलस्पून soya sauce, then मैंने इसमें ऐड किया है शेज़वान चटनी या shezvan sauce, जो भी आपके पास अवेलेबल होगा वो ऐड करना है। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया था tomato sauce 1 tablespoon. तो ये देखिए सारे सॉसेस ऐड करने के बाद में हमें अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेना है।
तो इस तरह से मैंने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है जब तक कि सॉसेस नूडल्स के साथ में मिल ना जाए। और सारे सॉसेस ऐड करने के बाद में आपने इसमें नमक टेस्ट करना है। अगर salt कम है तो आपको इसमें salt ऐड करना है, अदरवाइज़ सारे सॉसेस में ऑलरेडी salt होता है, इसीलिए मैंने इसमें अलग से salt ऐड नहीं किया है। तो इसका जो टेस्ट था वो परफेक्ट था, इसमें salt परफेक्ट था। तो ये इस तरह से मैंने सिंगापोर नूडल्स रेडी किया है। तो रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much for watching my videos.